देखिए, जब भी आप अपने किसी भी आईफोन में अपनी गैलरी में Face ID, फेस लॉक लगाते हैं, लॉक लगाते हैं, तो यहाँ पर लिखकर आता है apps with photos access, your photos may appear in the apps below without using Face ID, you can change this in privacy settings. तो इसका कहने का क्या मतलब है, Face ID लगाने के बाद भी इन एप्लीकेशन की मदद से कोई भी आपकी फ़ोटोज़ देख सकता है, गैलरी, गैलरी की फ़ोटोज़ देख सकता है बिना पासवर्ड के। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर देखिए, इतनी सारी एप्लीकेशन को परमिशन मिली हुई है गैलरी की फ़ोटो एक्सेस करने की। अगर मैं Instagram या व्हाट्सएप कुछ भी ले लेता हूँ, मान लीजिए Instagram लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर मैं लॉक लगा रहा हूँ तो मैं डन कर देता हूँ, लॉक लग गया है। अब मैं यहाँ पर गैलरी ओपन करूँगा तो Face ID मांग रहा है, ठीक है, देख सकते हैं आप। अगर मैं यहाँ पर अपना Instagram ओपन करता हूँ और यहाँ पर नीचे प्लस पे क्लिक करूँगा तो देखिए पूरी गैलरी यहीं से दिख जा रही है। कोई भी इस तरीके से आपकी गैलरी देख सकता है Instagram या फिर जितनी भी एप्लीकेशन में परमिशन है उनकी मदद से, ठीक है। तो अब इसका एक्सेस कैसे हटा है, तो इसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना है, थोड़ा सा नीचे आए, प्राइवेसी सेटिंग्स पे क्लिक करें, नीचे आए, फोटोज़ होगा इस पे क्लिक करें। अब देखिए 10 एप्लीकेशन को एक्सेस मिला है, काफ़ी एप्लीकेशन को फुल एक्सेस है। तो जिन भी एप्लीकेशन को आप चाहते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर अब, तो, तो अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, मान लीजिए Instagram है तो यहाँ पर फुल एक्सेस दिया हुआ है, सारी फ़ोटोज़ कोई भी देख सकता है। तो यहाँ पर आप या तो नन कर दें, कोई भी Instagram से आपकी गैलरी की फ़ोटो नहीं देख पाएगा, या फिर लिमिटेड एक्सेस पे क्लिक कर दें कि सेलेक्ट कर दे कौन कौन सी फ़ोटोज़ Instagram में देख सकते हैं, ऐसा डन कर दे। यहाँ पर वही एप्लीकेशन देख सकते हैं। 3 आइटम मैंने सेलेक्ट किया है। या तो फुल एक्सेस आप दे दें, फुल एक्सेस दे देंगे तो सब कोई देख पाएगा।